Hi guys, welcome back to my channel. I am Dr. Roshni and also a mom to two year old sweet little daughter. So guys, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने बच्चे की finemotorskills को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। ज़ीरो टू फाइव इयर्स का जो टाइम पीरियड होता है उसे ट्रांजिशन फेज़ कहते हैं। मतलब कि इस दौरान स्कूल में जाने से पहले बच्चे अपनी बहुत सारी मोटर स्किल्स को बिल्डअप करते हैं। उन्हीं में से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्किल है finemotorskills, यानी कि स्मॉल मसल स्किल्स। हमारे हाथों के जो फिंगर्स के छोटे-छोटे जो मसल्स होते हैं उसको यूज़ करते डे टू डे लाइफ में हम जाने अनजाने बहुत सारे टास्क करते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनका फाइन मोटर कंट्रोल सही नहीं होता है, तो उनको academics and day to day life दोनों जगह पे थोड़ा स्ट्रगल रहता है। एकेडमिक्स की अगर बात करें तो उनको पेंसिल ग्रिपिंग में, अच्छे हैंड राइटिंग निकालने में, crayons यूज़ करने में, crayons यूज़ करते वक्त जो लाइन परसेप्शन रहता है या फिर सीजर्स चलाने में, आर्ट एंड क्राफ्ट्स की जो एक्टिविटीज़ रहती है, उन सभी जगह पे उनको स्ट्रगल रहता है। और उनकी आ, सबसे कॉमन कंप्लेन जो होती है वो है उनके हाथ दुखने लगते हैं, वो थक जाते हैं। सो ये एक रेड फ्लैग साइन है। डे टू डे लाइफ की अगर बात करें तो self feeding, self dressing, self care, ऐसी there is a list of activities जहाँ पे हमें हमारा फाइन मोटर कंट्रोल सही होना चाहिए। सो बेसिकली मेरी डॉटर अभी दो साल तीन महीने की है और आज के वीडियो में मैं वो एक्टिविटीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो टॉयज शेयर करने वाली हूँ जो अभी मेरी बेटी प्रैक्टिस कर रही है और मैं किस वे में प्रोग्रेस कर रही हूँ as a parent, as a conscious parent आपको क्या-क्या ऑब्जर्वेशन रखना है, क्या-क्या चीज़ें हैं जिनका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर रखना है, उस पर मैं आज बात करूंगी। तो चलिए वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। सो, हमारी फर्स्ट एक्टिविटी है threading beads. ये एक क्लासिकल finemotorskills को इम्प्रूव करने वाली एक्टिविटी है। इस पर्टिकुलर टॉय में हम वुडन बीड्स यूज़ कर रहे हैं, वो जंबो साइज्ड है और थोड़े chunky है, तो बच्चों को, जैसे कि छोटे बच्चे हैं उनको पकड़ने में थोड़ा इजी रहता है। और इसमें एक स्ट्रिंग है जिसके एक एंड पे छोटी सी पेंसिल है, तो इसको पकड़ के उसे बीड को लेस करना है। नाउ इस तरह के जो टॉय है उसके सिलेक्शन में आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि जब बहुत छोटे बच्चे होते हैं तो उनके लिए छोटे-छोटे बीड से स्टार्ट ना करें, जंबो साइज chunky beads जो है उसे आप ले। और दूसरा जो पॉइंट है कि उसके जो होल है वो थोड़े बड़े होने चाहिए, because ultimately हम चाहते हैं कि वो वो एक्टिविटी कर पाए, उन्हें सक्सेसफुल हमें करवाना है, जिससे उनका मोटिवेशन बना रहता है। नाउ एज रेंज की अगर बात करें तो 18 मंथ से आपको स्टार्ट करना है और 18 मंथ्स टू टू एंड हाफ ईयर्स ये जो टाइम पीरियड है इस दौरान अगर बच्चे ने थ्रेडिंग जैसी एक्टिविटी बहुत प्रैक्टिस की है तो आगे चल के इसका डायरेक्ट जो बेनिफिट मिलता है, जो डायरेक्ट कनेक्शन है वो है विथ पेंसिल ग्रिप। इस तरह की जैसे कि आपने देखा बायलेटरल कोऑर्डिनेशन रहता है, बच्चों को दोनों हाथों का यूज़ करना पड़ता है और पेंसिल वो पकड़ते हैं उसी जैसे कि इस एग्जैक्ट इस टॉय में पेंसिल ही दी गई है। सो, उनको ये जो थंब एंड इंडेक्स फिंगर है उसे ऐसे पकड़ना, ये हाथ में से आइसोलेशन ऑफ द फिंगर होता है, ये एक इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है। बिकॉज शुरू में बेबीज़ को आपने नोटिस किया होगा कि अब कोई भी वो चीज़ जो पकड़ते हैं वो पूरा हाथ का यूज़ करके, तो ये जो आइसोलेशन है वो धीरे धीरे होता है, राइट। तो स्कूल में जाने से पहले इस तरह की एक्टिविटीज़ आप उनको प्रैक्टिस करवाइए। जिन बच्चों के हैंड राइटिंग सही नहीं है या फिर वो थक जाते हैं बहुत जल्दी, तो ऐसे एक सिंपल टॉय में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। प्लास्टिक में भी अवेलेबल होते हैं और इन दोनों का अगर मैं डिफरेंस बताऊँ तो जो ये वुडन है वो थोड़े कॉस्ट में ज़्यादा रहते हैं, बट ये इसकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो बहुत लंबे टाइम तक रहेगी। और प्लास्टिक की अगर मैं बात करूँ तो उसका एक फ़ायदा ये है कि वो बहुत बहुत सारी क्वांटिटी में आपको मिल पाएंगे, तो आप उसको यूज़ करके काउंटिंग उनको करा सकते हो। बहुत ब्राइट कलर्स में आते हैं तो आप उनको कलर रिकग्निशन सिखा सकते हैं। इस पर्टिकुलर टॉय से हम उनको अर्ली मैथ्स कॉन्सेप्ट जैसे कि शेप्स हम उनको सिखाते हैं। सो आप अपनी जो बीड्स की सिलेक्शन करें वो ऐसे करें जिससे आप मल्टीपर्पज़ उनका यूज़ कर पाए और बहुत अलग अलग वे में आपके बच्चे को सिखा पाए। सो ये इन ये सब बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है और थ्रेडिंग जैसी चीज़ें उनको बार बार करवाइए और जैसे आप चेंज करते रहेंगे तो उनका मोटिवेशन रहेगा। शुरू में आप उनको थोड़ा असिस्ट करिए, ऐसा हो तो पहले आप पेंसिल को पकड़िए, उनको सिर्फ सिंपली वो बीड जो है उसको डालना सिखाइए। ऐसे करते करते फिर उनको वो पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा और फिर आप उनको आगे छोटे बीड्स की तरफ प्रोग्रेस कर सकते हैं। So it was our first activity. So next हम ब्लॉक्स यूज़ कर रहे हैं। आप वुडन या जो भी लेगोज जो भी अवेलेबल है आप यूज़ कर सकते हैं। करंटली हम सिलेंडर ब्लॉक्स को यूज़ करते हैं और इस पर्टिकुलर टॉय में जो ब्लॉक्स है वो अलग अलग साइजेस के हैं, बड़े से लेके छोटे तक बच्चे को स्टैक करना रहता है और हर एक ब्लॉक में ऊपर एक छोटा सा नॉब दिया है जिससे बच्चे पकड़ते हैं। तो पिंसर ग्रास्पिंग के लिए ये ये जो पर्टिकुलर टॉय है वो बहुत ही सही है। और दूसरी जो कैटेगरी के अभी हम ब्लॉक्स यूज़ कर रहे हैं वो है नेचुरल wooden blocks. ये भी छोटे छोटे हैं और अभी मेरी डॉटर जो है वो उसे स्टैक करने में और बहुत बड़ा बिल्डिंग बनाने में वो बहुत एंजॉय करती है। नाउ ब्लॉक्स जो है उसमें बायलेटरल कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत पड़ती है। इससे ना सिर्फ finemotorskills बट बच्चे का कंसंट्रेशन इम्प्रूव होता है, बच्चे फोकस करते हैं। और आपको एज अ पेरेंट क्या क्या नोटिस करना है, मैं जब भी उसे कोई भी एक्टिविटी करते देखती हूँ तब मैं बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं जो मैं नोट डाउन कर लेती हूँ और मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैं उसे फिर एनालाइज भी करती हूँ कि उसका रिएक्शन कैसा है। आप जब वो ब्लॉक स्टैक कर रहे हैं आप तब नोटिस करिए कि वो कौन से हाथ का सबसे ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, लाइक प्रीडोमिनेंट हैंड उनका कौन सा है, या फिर वो जब स्टैक करे वो तो कितने ब्लॉक्स वो एक एक टाइम में स्टैक कर पाते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब वो ब्लॉक्स गिर जाते हैं तो उनका रिएक्शन क्या रहता है, वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं या फिर वो स्पोर्टिली लेते हैं या फिर लाइक वो वो सब फेंक के चले जाते हैं। तो इन सब चीज़ों में एज अ पेरेंट क्या हमारा रोल रहता है कि देखिए ब्लॉक्स तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, राइट। अब हर चीज़ में बच्चे को सीखना तो है, उनको हमें कॉन्फिडेंस देना है। सो एज अ पेरेंट जब भी आपका बच्चा आपको लगे कि बहुत जल्दी गिव अप कर देते हैं तो आपको क्या करना है, वो जब स्टैक करे और गिर जाए तो सिली वे में ले लेना है। हम हमने यही किया था। मेरी बेटी भी जब उसे फर्स्ट टाइम हम कोई भी एक्टिविटी इंट्रोड्यूस करें और उसे नहीं हो पाती थी तो वो बहुत लाइक वो थोड़ी अपने खुद से अपसेट हो जाती थी। तो हम क्या करते थे, इसका सॉल्यूशन हमने निकाला कि हम सिली वे में हंस देते थे या फिर उन्हें हम रियलाइज़ करवाना है कि इट्स ओके, ये तो होता है, ब्लॉक्स तो गिरते हैं, फिर से हम बना सकते हैं। सो uh, ये जो करेक्शन है, ये जो उनकी मेंटालिटी होती है कि ये गिरना नहीं चाहिए या फिर you know उन्हें हर बार सक्सेस ही मिलनी चाहिए, इसमें आपको चेंज करना है और उनको uh, बताना है कि बार बार रिपीटेशन करने से इम्प्रूवमेंट होता है और उनको उनके साथ आप भी चेक करिए। सो ब्लॉक्स भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत वैरायटी में मिलते हैं और जैसे कि मैंने बताया कि बच्चे दोनों हाथों का यूज़ करते हैं और ये भी एक बहुत फाइन मोटर, इसमें जैसे कि कंसंट्रेशन भी बहुत लगता है। सो ये भी आप ज़रूर कंसिडर करिए। अभी हम जो दो टॉय है वो हम मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आने वाले वीडियोस में बहुत सारे ऐसे टॉयज़ है जो सिर्फ हमने एक पूरा बॉक्स बनाया है जो सिर्फ it is directed towards improving finemotorskills, उसका मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। तो आप चाहे तो वो भी टॉयज़ डायरेक्टली लेके एक पूरा सेटअप आप मेरे जैसा तैयार कर सकते हैं। So it will come later on, but yes this is the second activity which is very very important. Activity में हम ट्रांसफ़र एक्टिविटीज़ कराते हैं। इसमें छोटे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको बच्चे को पिक करना है और दूसरी जगह पे जो कंटेनर है उसमें ट्रांसफ़र करना है। नाउ इस पर्टिकुलर एक्टिविटी में दो पैटर्न है। एक तो नेचुरली बच्चे, अगर आप कोई भी उनको ऑब्जेक्ट दोगे, इन्फेंट स्टेज में भी नौ दस महीने के बच्चे को भी अगर एक कंटेनर और कुछ पॉम पॉम्स या बड़े साइज़ के जो जंबो साइज़ के कॉटन बॉल्स या कोई भी ऐसी चीज़ होगी जो लाइक उनके लिए चोकिंग हज़ार्ड नहीं है और उनको आप सिर्फ एक बार बताओगे तो भी वो you know उसमें डालना स्टार्ट करें कर देंगे। सो ये बहुत ही नेचुरल है ट्रांसफ़र करना, they love to do it. So transfer activity दो तरीके से होती है, एक है अपने खुद के फिंगर्स का यूज़ करके और दूसरा जो है वो है धीरे धीरे आपको स्पून्स एंड स्कूप्स को बच्चे से इंट्रोड्यूस करना है। सो, इस पर्टिकुलर एक्टिविटी में अभी हम मार्बल्स यूज़ कर रहे हैं। ये एक आ, ऐसी ऐसा ऑब्जेक्ट है जो चोकिंग हज़ार्ड बन सकता है, तो आपको बहुत ही सुपरविजन रखना है। You should be one thousand percent sure कि आपका बच्चा मुंह में नहीं डालेगा और उसको पता है this is not an edible thing और ये टॉय है। सो, अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे को ये समझ नहीं है तो फिर आप अपने ऑब्जेक्ट उसके अनुसार सिलेक्ट करिए। uh, इसका बेनिफिट अगर मैं बताऊँ तो जितना छोटा ऑब्जेक्ट होगा उतना ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। पर ये क्या है कि छोटे छोटे ऑब्जेक्ट से बच्चे पर थोड़ा ज़्यादा हमें ध्यान रखना पड़ता है। मेरी डॉटर ने कभी इंटरेस्ट नहीं दिखाया है ये सब चीज़ें अपने ऐसे टॉय को मुंह में डालना, एक्सप्लोर करना। So I am completely like मैं अभी उसे दे सकती हूँ ईजीली मार्बल्स। सो हमने मार्बल्स रखे हैं और उसके दो ही दोनों तरीके से हम उसे प्रैक्टिस करवाते हैं। एक है फिंगर्स को यूज़ करके और दूसरा जो है उसी के मार्बल के एग्जैक्ट साइज़ का जो स्कूप है उसे यूज़ करके। तो आप स्कूप सिलेक्शन भी सही से करिए, ऑब्जेक्ट की साइज़ के हिसाब से करिए। नाउ इसमें जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है वो ये है कि बच्चे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स को देख कर या मटीरियल्स को देख के ओवरवेलम हो जाते हैं। अगर आप एक बोल में या बड़े से बोल में बहुत सारे मार्बल्स रख दोगे या कोई भी मटेरियल यूज़ करें बहुत क्वांटिटी में, आप अगर उनको फर्स्ट टाइम भी या ग्रेजुअली भी प्रोवाइड करेंगे तो वो उनका जो ये पर्पस है वो चला जाएगा। दे विल स्टार्ट थ्रोइंग या you know they will start exploring the other ways. So आपको सबसे पहले क्वांटिटी बहुत कम रखनी है बिकॉज हमारा पर्पस है कि वो स्कूपिंग सीखे, राइट। तो आप देखोगे कि इसमें हार्डली नाइन टू इलेवन मार्बल्स है बिकॉज मैं नहीं चाहती कि वो दूसरी तरीके से खेले, मैं चाहती कि वो सिर्फ ट्रांसफरिंग पे ध्यान दे। पॉइंट नंबर वन। दूसरा जो है आप घर के बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स को भी यूज़ कर सकते हैं और इसको ये जो कंटेनर है उसे चेंज करते रहिए, स्कूप्स चेंज करते रहिए, स्पून चेंज करते रहिए। और इसका एक डायरेक्ट जो बेनिफिट बच्चे को मिलता है वो है कलरिंग। बच्चे आगे जाके जो माइलस्टोन्स, अभी मैं बहुत रिसर्च कर रही हूँ तो लाइक you know धीरे धीरे सब कुछ समझ में आ रहा है कि ओके इसका कनेक्शन यहाँ से है। सो, ये भी जो एक्टिविटी आप डेढ़ साल से आप स्टार्ट कर सकते हैं। बच्चे जब स्कूप करते हैं तो उनकी ये जो रिस्ट मूवमेंट होती है, मसल मूवमेंट होती है, इसका डायरेक्ट कनेक्शन आता है कलरिंग पे। सो, आप इस तरह की एक्टिविटी ज़रूर कराइए। montessori सीरीज़ में आप मुझे फॉलो करेंगे तो आप इस वीडियो में और आने वाले वीडियोस में बहुत बार बहुत वैरायटी में ट्रांसफ़र एक्टिविटीज़ देखोगे बिकॉज ये भी क्लासिक montessori एक्टिविटी है। So this is activity number three और आप इसमें अपने हिसाब से अपने घर में जो भी अवेलेबल है उससे सेफ़ जो है बच्चे के लिए उस हिसाब से, या फिर दूसरे जो टॉयज़ है उसमें छोटे छोटे पार्ट्स हैं उसको भी यूज़ करके आप इस तरह की एक्टिविटी खुद प्रिपेयर कर सकते हैं। खुद अपने बच्चे के लिए बहुत सारे टॉयज़ ऐसे ही प्रिपेयर कर सकते हैं। सो, ये भी आप ज़रूर कंसिडर करें। सो, हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी है कलरिंग और ये बहुत ही फन एक्टिविटी है, बच्चे बहुत इन्जॉय करते हैं। साइंस पार्ट इसमें क्या है वो आगे समझते हैं। ना कलर के लिए आप crayons को सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके लिए आप जो बड़े वाले chunky crayons मार्केट में मिलते हैं उसे ग्रिप crayons भी कहते हैं, आप वो वाले crayons लें। और मैंने मेरी बेटी को वो जब एट मंथ्स नाइन मंथ्स के लाइक वो फेज़ में जब थी, इन्फेंट फेज़ में, तब मैंने उसे chunky crayons दिए थे। वो पामर ग्रास्प जो होता है, and she love to use it, वो उसे बहुत अच्छे से चलाती थी। इसमें आपको शुरू में जंबो साइज़ crayons लेने हैं और धीरे धीरे उसका जो साइज़ है वो धीरे धीरे कम करते जाना है। मैक्सिमम दो साल तक और या फिर ढाई साल तक आप जंबो crayons यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको जो रेगुलर crayons है या जो आगे से थोड़े पतले पीछे से थोड़ा ग्रिप वाला इस तरह के जो crayons है वो यूज़ करने, वो चंकी जो है वो ढाई साल के बाद आप रख दें। सो ये एक पॉइंट है। दूसरा है कि साइंस पार्ट ये है कि अकॉर्डिंग टू रिसर्च जब बच्चे कलर करते हैं तब आप अगर बैकग्राउंड में आ, हल्का सा म्यूज़िक चलाते हैं तो उस उससे ब्रेन को बहुत फ़ायदा मिलता है। उनके बॉडी में कुछ ऐसे रिलैक्सेशन वाले हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं जिससे बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं और उनकी ग्रोथ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो म्यूज़िक को आप कंसिडर करिए जब वो कलर कर रहे हैं। तीसरा है कि शुरू में बच्चे जो है वो हॉरिजॉन्टल जो स्क्रिबलिंग करते हैं वो उस तरह से करेंगे। हॉरिजॉन्टल मतलब कि एक ही लाइन में ऐसे ऐसे करेंगे, अगर उनका पूरा हाथ से ऐसे पकड़ेंगे तो ऐसे ऐसे करेंगे। धीरे धीरे आपको उनको सर्कल में आ, कलर करना सिखाना है। शुरू में उनको लाइन परसेप्शन नहीं रहता, दो ढाई साल तीन साल तक जब तक वो यंग toddlers है, लाइक प्री स्कूल एज जो तीन साल के बाद के जो बच्चे हैं उनको धीरे धीरे लाइन परसेप्शन समझ में आता है। जैसे कि आपने कोई ऑब्जेक्ट दिया है उसकी जो बॉर्डर्स है उसके अंदर रह के कलर करना, ये जो समझ है वो धीरे धीरे आएगी। तो अभी हम क्या कर रहे हैं, उसे रफ पेपर्स भी दे रहे हैं जिस पे कोई बॉर्डर नहीं है तो वो ऐसे, पर अभी मैं करेक्ट कर रही हूँ उसे कि वो ऐसे सर्कल में ज़्यादा करे। दूसरा कि हम कई बार थीम के अनुसार उसे बॉर्डर वाला, जैसे कि अभी डक हमने उसे दिया था तो वो भी हम धीरे धीरे उसे सिखा रहे हैं। आपको बहुत करेक्ट नहीं करना है, बट बहुत बार आप उनको प्रैक्टिस करवाएंगे और उनको करके दिखाएंगे कि देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, तो फिर जाके उनको समझ में आ जाएगा।
ओके नाउ लास्ट जो पॉइंट है जी जो आपको ध्यान रखना है वो है uh, नीचे जो रख के बच्चे हॉरिजॉन्टली जो करते हैं स्क्रिबल उसके वर्सेस वर्टिकल जो हम ईज़ल पे करते हैं। सो, आप जितना बने उतना जल्दी वर्टिकल स्क्रिबलिंग पे बच्चे खड़े रह के ऐसे पेंटिंग करेंगे या crayons को यूज़ करेंगे उसे आप प्रमोट करिए, उससे हैंड स्ट्रेंथनिंग होती है, उसका बहुत फ़ायदा है आगे चल के। सो, ये जो कलरिंग एक्टिविटी है उसमें आपको इतनी चीज़ें ध्यान रखनी है, कलर सिलेक्शन सही से करना है, धीरे धीरे फिर आगे जाके सर्कल में सिखाना है एंड उनको फिर ईज़ल पे ले आना है। Uh, मेरी डॉटर है जो है वो हम कई बार उसे हॉरिजॉन, क्योंकि ये एक्टिविटी उसकी इतनी फेवरेट है कि ये कभी भी शेल्फ पे वापस नहीं जाती। Otherwise I am a very very organised person and she is also, उसने मुझे देख देख के वो भी अपना शेल्फ बहुत सही से लाइक like, uh, बहुत ऑर्डरली uh, रखती है। बट ये जो एक्टिविटी है वो ऑलवेज टेबल पे रहती है। सुबह उठते ही पहली वो जब जाती है उसके हाथ में क्रेयॉन आता है। सो, ये चीज़ है। अदरवाइज़ मैं उसके लिए पूरा अलग से सेटअप हमने प्रिपेयर किया है जहाँ पे वो ईज़ल पे कलर कर सके। सो, वो मैं आने वाले वीडियोस में शेयर करूँगी। So it was our colouring activity. इसके अलावा हम जो अभी यूज़ कर रहे हैं वो है कॉइन पोस्टिंग, और ये जो एक्टिविटी है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फाइन, ये एक्चुअली फाइन मोटर्स के साथ साथ हैंड आई कोऑर्डिनेशन को भी इंक्रीज़ करती है। शुरू में हम क्या करते थे कि जो कॉइन बॉक्स था आप खुद भी बना सकते हैं, मैंने भी, मेरे पास बहुत सारे हैं, मैं सिर्फ उसके ऊपर का जो कलर पेपर है वो चेंज कर देती हूँ तो उसको नया टॉय लगता है। कई बार हम वुडन जो हमारा खुद का है वो भी यूज़ करते हैं, कई बार उसे लाइक गिफ्ट में मिले होते हैं कुछ coin box, return gift, birthday gift, तो उसमें जो है वो भी हम यूज़ कर लेते हैं। सो चेंज करते रहिए। टॉप से जो पोस्ट करते हैं वो हम पहले यूज़ करते थे, अभी मेरे पास दूसरा है जिसमें साइड में स्लीट है, तो वो साइड से स्लीट करना अभी प्रैक्टिस कर रही है। सो, आपको ये भी ध्यान रखना है कि कोई एक्टिविटी में अगर बच्चे ने मास्टरी ले ली है तो भी बच्चे जो है स्पेशली toddlers जो है वो रिपीटेशन से सीखते हैं। अगर आपने रिपीटेशन का अपॉर्चुनिटी उनको नहीं दिया तो फिर वो स्किल धीरे धीरे फेड अप मतलब कम हो होती जाएगी, तो उनको बार बार कराइए। सो ये कॉइन पोस्टिंग है जो हम अभी कर रहे हैं। इसके अलावा आप आ, मुझे अगर रेगुलरली मेरे वीडियोस देख रहे हो तो आ, कुछ दिन पहले मैंने आ, जो rainbow bears थे वो दिखाया था, उसमें भी ट्वीज़र्स मैंने आपके साथ शेयर किए थे। तो ट्वीज़र्स को यूज़ करके जो बच्चे ट्रांसफ़र करते हैं, ये एक्टिविटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है finemotorskills को इम्प्रूव करने के लिए। ये आप कर सकते हैं, बहुत अलग अलग ऑब्जेक्ट्स ले सकते हैं। रिसेंटली हमने स्प्रिंग में बटरफ्लाइज, इंसेक्ट्स, उसको उसके रिलेटेड हम बीन्स बनाते थे और उसको ट्रांसफ़र कराते थे। नाउ इसके अलावा ट्वीज़र्स के अलावा आप पज़ल्स को यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे जो छोटे नॉब वाले पजल्स आते हैं उससे बच्चे जब बहुत यूज़ करते हैं तो उससे भी ये ग्रिप सही रहती है और उनको प्रैक्टिस मिलती है। एंड लास्ट अगर मैं बात करूँ तो बीड मेज़ जो टॉय एक पर्टिकुलर है वो भी अभी मेरी डॉटर अभी बहुत खेल रही है। हालांकि मैं टॉयज़ का पूरा एक अलग वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें सिर्फ मैं ना एक्टिविटीज़ नहीं पर सिर्फ टॉयज़ की बात करूँगी, तो उस वो एग्जैक्ट टॉयज़ आप परचेज़ कर पाओगे। सो अभी पीछे भी देख पाओगे कि वो बीड मेज़ जो है उसे भी वो बहुत खेलती है। सो इस तरह की एक्टिविटीज़ आप कंसिडर कर सकते हैं। रिसेंटली अभी हम जो भी कर रहे हैं वो आज के वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर की। सो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि उनका फाइन मोटर कंट्रोल इम्प्रूव होता रहे before they enter to school, because अगर उनको ये सब प्रैक्टिस नहीं मिलती है तो फिर आगे जाके उनको परफॉर्मेंस इश्यू आ सकते हैं। सो ये सब चीज़ें एज अ पेरेंट आप ध्यान में रखिए और एक अच्छे से प्लानिंग करिए उनके लिए, अच्छे से पूरे हफ्ते के लिए, लाइक दो तीन बार भी आप इस तरह की एक्टिविटीज़ कराएंगे तो बहुत फ़ायदा मिलेगा। सो uh, ये था पूरा video regarding improving your child's finemotorskills. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। कमेंट के माध्यम से कोई भी क्वेश्चन आप मुझे पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आप हमें टोडलर स्टाइलिंग एंड इसी तरह की और एक्टिविटीज़ के लिए फॉलो कर सकते हैं। सो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। I will see you next time.